श्री गुरुभ्यो नमः। हरिः ॐ। श्रीमद्भागवत महापुराण माहात्म्य छठा अध्याय। सुखसागर। नारद मुनि का सनत कुमार जी से श्रीमद् भागवत की सप्ताह विधि पूछना और सनत कुमार जी का कहना। नारद जी ने सनत कुमार से पूछा, हे महाराज, इस सप्ताह यज्ञ भागवत पुराण सुनने की विधि बतलाइए कि कौन-कौन वस्तु इसमें चाहिए और किस तरह से यह करना होता है। सनत कुमार जी बोले, ये बात तुमने बहुत अच्छी पूछी। सुनो, इस सप्ताह यज्ञ को बीच महीने भादों व क्वार व कार्तिक व अगहन के सुनना बड़ा पुण्य है। सिवाय इसके जब इच्छा हो और कोई पंडित व्यास जी अच्छे मिल जावें तब सुने। शुभ कर्म करना किसी समय मना नहीं है, पर जो कोई सप्ताह सुनने की इच्छा करे उसे चाहिए कि अच्छा मुहूर्त पूछकर अपने इष्ट मित्रों को कहला भेजे कि हमारे यहाँ सप्ताह यज्ञ होगा और आप लोग भी सुनने वास्ते आना। व जो लोग कि विरक्त होवें उनको भी इस यज्ञ में बुलाना उचित है। व जो स्थान घर में या बाग या तीर्थ पर अच्छा हो वह कथा सुनने वास्ते ठहरावें और वह जगह चांदनी व केला वंदन द्वार आदि से अच्छी तरह अलंकृत करावें, जिस तरह विवाह आदि व यज्ञ में तैयार कराते हैं। और व्यास जी के बैठने को बहुत अच्छा ऊंचा सिंहासन रखवा दें। वह वैष्णव लोगों को जो कथा सुनने आवें उनके वास्ते पृथक पृथक आसन बिछवा दें। वह प्रातः समय से व्यास जी कथा बांचना आरंभ करें। वह श्रोतागण स्नान व संध्या करके कथा होने से पहले वहाँ आवें। वह चित्त लगाकर कथा सुने। वह पहले दिन मुख्य मालिक कथा सुनने वाले को गणेश जी की पूजा करना चाहिए, जिसमें बीच सप्ताह यज्ञ के कोई विघ्न ना हो।
वह एक ब्राह्मण विद्वान को विष्णु सहस्त्र नाम का वर्ण सात दिन वास्ते देकर बैठाल देना उचित है कि वह ब्राह्मण शालिग्राम की पूजा व विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करके एक एक नाम लेकर ठाकुर जी पर तुलसी दल चढ़ावे। व मुख्य श्रोता पहले दिन पूजा व्यास जी व पोथी श्रीमद् भागवत की सच्चे मन से करके यथाशक्ति भेंट रखने उपरांत हाथ जोड़कर कहे, हे व्यास जी, आप साक्षात श्री कृष्ण जी महाराज व शुकदेव जी का रूप हैं। मुझे अपना दास समझकर श्रीमद् भागवत यज्ञ आरंभ करके मेरी इच्छा पूर्ण कीजिए। जब व्यास जी कथा कहें तब मन अपना संसारी काम में न लगावें और कथा सुनने उपरांत परमेश्वर का भजन भी उस सभा में करना चाहिए। वह चार घड़ी दिन रहे तक कथा सप्ताह की सुना करें। वह व्यास जी को भी उचित है कि जल्दी ना करके अच्छी तरह समझा कर कहें, जिसमें सब किसी को समझाई देवे। दोपहर को दो घड़ी वास्ते सप्ताह कथा सुनना बंद करके कुछ दूध या फल व्यास जी व श्रोता लोगों को खा लेना चाहिए। वह सात दिन जब तक सप्ताह यज्ञ संपूर्ण न होवे तब तक श्रोता लोगों को एक बार संध्या समय भोजन करना चाहिए। कदाचित केवल फल या दूध व घी खाकर सात रोज तक रह जाएं तो और अधिक पुण्य है। निराहार न रहकर कुछ खा लेना चाहिए। सिवाय इसके सात दिन तक ब्रह्मचर्य रहना व स्त्री से भोग न करना व पृथ्वी पर सोना व पत्तल में खाना श्रोता लोगों को उचित है। और सात दिन तक दाल व शहद व बासी अन्न व बैंगन व तरबूज व मसूर व मोथी व उड़द व प्याज व लहसुन व मूली व गाजर व कोहड़ा न खाकर अधिक भोजन न करें, जिसमें आलस्य आवे। व जब तक सप्ताह कथा सुने तब तक क्रोध, झगड़ा या किसी की चुगली व निंदा ना करना चाहिए।
इन सात दिन कोई स्त्री रजस्वला हो जावे तो वह कथा ना सुने। वह म्लेच्छादिक अशुद्ध जात बीच सभा कथा के आन कर ना बैठे। उनको सुनने की इच्छा होए तो दूर बैठकर सुने। वह श्रोता लोगों को सत्य बोलना व दया रखना उचित होकर बीच कथा के शोर करना न चाहिए। इस तरह सप्ताह कथा सुनने से बड़ा फल होता है। कोई स्त्री निष्केवल बांझ होकर या ऐसी होवे कि एक बेर उसका लड़का होकर दूसरा बालक न हो या जिसका गर्भपात हो जाता है, वह चित्त लगाकर इस सप्ताह यज्ञ को सुने तो उसके संतान होवे और इस कथा सुनने के प्रताप से सबका मनोरथ पूर्ण होता है। वह प्रतिदिन कथा सुनने उपरांत तुलसी दल व प्रसाद सब श्रोताओं को देना चाहिए। जब कथा संपूर्ण हो जावे तब आठवें रोज सप्ताह होने का होम दशम स्कंद के श्लोक या गायत्री मंत्र मंत्र से आहुति देकर करें। वह अच्छे अच्छे पदार्थ ब्राह्मणों को भोजन करावें। वह अपने सामर्थ्य भर द्रव्य व वस्त्र व भूषण व गौ व पृथ्वी व बर्तन आदि व्यास जी को देकर सच्चे मन से पूजा करके उनको विदा करना चाहिए। इस कथा के सुनने से अर्थ, धर्म, काम, मोक्ष चारों पदार्थ मिलते हैं। इतनी बात कहकर सनत कुमार जी बोले, हे नारद मुनि, तुमको सुनने की इच्छा हो तो हम दूसरा परायण कहें। नारद मुनि ने कहा, धन्य मेरे भाग्य, इससे क्या उत्तम है। जब सनत कुमार ने दूसरा पारायण आरंभ किया और वहाँ पर सब ऋषिश्वर आन कर बैठे, तब शुकदेव जी महाराज भी तीर्थ यात्रा करते हुए वहाँ पर आए। सो सनत कुमार आदिक ने शुकदेव जी को देखकर बड़े आदर भाव से आसन पर बैठाला। उस समय शुकदेव जी सप्ताह यज्ञ की तैयारी देखकर सब श्रोताओं से बोले, तुम लोग इस कथा को चित्त लगाकर सुनो। यह कथा वेद रूपी वृक्ष का फल है। संसार में दूसरे फल जो होते हैं उनमें गुठली व छिलका रहकर इस फल में अमृत रूपी रस भरा है, इसलिए यह अमृत बारंबार पीना चाहिए। इस कथा को श्री नारायण जी ने ब्रह्मा से कहा।
और ब्रह्मा ने नारद मुनि को बतलाया। नारद जी ने वेद व्यास हमारे पिता से कहा। वह व्यास जी ने मुझे पढ़ाया और मैंने राजा परीक्षित को सुनाया। सो यह श्रीमद् भागवत अठारहों पुराण में उत्तम होकर साधु वैष्णव को परम धन यही है। स्वर्गलोक में तपस्वियों व ब्रह्मलोक में ब्रह्मा व कैलाश में महादेव व वैकुंठ में लक्ष्मी जी इस कथा को बाँचती हैं। जिस समय शुकदेव जी श्रोता लोगों से ये बात कह रहे थे, उसी समय वैकुंठनाथ ब्रह्मा व वरुण व कुबेर देवता प्रहलाद आदि भक्तों को साथ लिए सप्ताह यज्ञ में आए। उनको देखकर जितने लोग उस सभा में बैठे थे, सबों ने उठकर दंडवत व जय जयकार किया और नारद मुनि मारे हर्ष के नाचने और गाने लगे और प्रहलाद जी करताल व उद्धव भक्त मंजीरा और राजा इंद्र मृदंग बजाने लगे। उस समय नारायण जी त्रिलोकीनाथ ने सब किसी को अपने प्रेम में लीन देखकर उनसे कहा, जिसके मन में जो इच्छा हो सो वरदान मांगो। तब नारद आदिक हाथ जोड़कर बोले, आपके दर्शन हमको प्राप्त हुए, इससे अधिक कौन वस्तु है जो मांगे? अपने चरणों की भक्ति हम लोगों को दीजिए। श्याम सुंदर यही वरदान सबको देकर वहाँ से अंतर ध्यान हो गए और सप्ताह यज्ञ दूसरा संपूर्ण हुआ। इतनी कथा सुनकर शौनक आदिक अट्ठासी हजार ऋषिश्वरों ने सूत जी से पूछा कि शुकदेव जी महाराज ने यह कथा राजा परीक्षित को कब सुनाई? वह गोकर्ण और सनत कुमार जी ने कब कही थी? इसका हाल बतलाइए। सूत पौराणिक ने कहा, जब श्री कृष्ण जी महाराज द्वारकापुरी से वैकुंठ को पधारे, उसके तीन सौ वर्ष उपरांत भादो महीना नवमी के दिन शुकदेव महाराज ने यह कथा राजा परीक्षित को सुनाना आरंभ किया और सात दिन में वह पारायण संपूर्ण हुआ। उसके दो सौ वर्ष पीछे गोकर्ण ने सप्ताह कथा कही। उसके तीन सौ छह वर्ष बीते सनत कुमार जी ने नारद को सुनाया।
सो कथा हमने तुमको वर्णन किया। यह अमृत रूपी कथा आदर व प्रेम करके जो सुने व पढ़े उसको सब फल मिलते हैं। इति श्रीमद्भागवत माहात्म्यं संपूर्णं। श्रीकृष्णार्पणमस्तु। राधे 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 गोपाल, राधे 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 नंदलाल, राधे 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 गोपाल, राधे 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 नंदलाल, राधे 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 गोपाल।